Good morning, my dear student. This is a Kumar Saurabh and first of all, welcome to VSR ADDA. Concept clear, exam clear. So मेरे प्यारे बच्चों, आज जो है, आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं अपना न्यू टॉपिक जिसका नाम है टेंस। जिसका क्या नाम है सर? टेंस। और आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे कि व्हाट इज टेंस, टेंस किसे कहते हैं, टेंस किसे कहते हैं। तो सबसे पहले मेरे प्यारे बच्चों, मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि हमने जो है पिछले जितने भी क्लासेस लिए हैं वो सारे क्लासेस जो थे वो बेसिक इंग्लिश के क्लासेस थे, जिसमें हमने आपको एक फाउंडेशन तैयार किया था बेसिक इंग्लिश का, जिसमें हम लोगों ने पढ़ा था कि लेटर्स क्या होता है सर, वर्ड्स क्या होता है सर, फ्रेज क्या होता है सर, क्लोज क्या होता है सर, सेंटेंस क्या होता है सर। ये सारे कुछ की जानकारी जो है हम लोग मतलब बिल्कुल ही अच्छे तरीके से मैंने पढ़ा। तो जिन बच्चों ने पिछले क्लास को नहीं देखा है वो बच्चे सबसे पहले तो जाके पिछले क्लास को देख लेंगे। और ये पिछले क्लास कहाँ मिलेगा सर? तो पिछले क्लास जो है वो हमारे ऐप VSR ADDA पे मिलेगा, और आप चाहो तो यूट्यूब पे भी हमारे VSR ADDA चैनल पे जाओगे और प्लेलिस्ट में देखोगे, बेसिक फाउंडेशन बैच के नाम से एक हमारा प्लेलिस्ट बना हुआ है और वहाँ पे सारे क्लासेस जो हैं प्रॉपर वे में, सीक्वेंस वे में चल रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों। तो चलिए आज का क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले आज हम लोग जानने का कोशिश करेंगे कि टेंस किसे कहते हैं, व्हाट इज टेंस। और ये जो है हम लोग बिल्कुल बेसिक से पढ़ेंगे मेरे प्यारे बच्चों। मतलब कि टेंस क्या होता है, एकदम जीरो से पढ़ेंगे। किससे पढ़ेंगे सर? एकदम जीरो लेवल से पढ़ेंगे, एकदम बेसिक लेवल से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मेरा सवाल आप सबों से है कि आप मेरे को बताओ कि टेंस किसे कहते हैं, टेंस किसे कहते हैं। ये सवाल मेरा आपसे है कि टेंस किसे कहते हैं। तो सबसे पहले ये सवाल सबके मन में उठता है मेरे प्यारे बच्चों, सबके मन में उठता है कि टेंस किसे कहते हैं। तो देखिए मेरे प्यारे बच्चों, टेंस को समझने के लिए, काल को समझने के लिए हमें जो है सबसे पहले समझना पड़ेगा टाइम को। किसे समझना पड़ेगा सर? हमें समझना पड़ेगा टाइम को समझना पड़ेगा बच्चों। और जैसा कि आप, जैसा कि आप देख सकते हो, यहां हमारा टॉपिक का नाम दिया हुआ है time and tense, time and tense. तो मैं सबसे पहले मैं टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मेरा सवाल यह है कि सर क्या टाइम एंड टेंस जो है, टाइम जो है वो अलग चीज है और टेंस जो है वो अलग चीज है? ये मेरे प्यारे बच्चों आप मेरे को बतलाओगे। क्या आप बताओ कि क्या सर टाइम ही टेंस है या टेंस ही टाइम है? तो आप बोलोगे नहीं सर, बिल्कुल टाइम और टेंस जो है वो अलग-अलग चीज है सर। टाइम एंड टेंस जो है वो बिल्कुल अलग-अलग चीज है, ये दोनों एक चीज नहीं है, ये दोनों एक चीज नहीं है। तो सर क्या है?
तो देखो मेरे प्यारे बच्चों, टाइम जो होता है ना वो नेचुरल प्रोसेस होता है। टाइम क्या होता है सर? टाइम जो होता है वो नेचुरल प्रोसेस होता है, लेकिन टेंस जो होता है वो नेचुरल प्रोसेस नहीं होता है। ये आप हमेशा याद रखोगे। और this is a big difference of the time and tense. तो ये बहुत बड़ा डिफरेंस है किसका, टाइम और टेंस में, कि टाइम जो होता है वो नेचुरल प्रोसेस होता है और टेंस जो होता है वो नेचुरल प्रोसेस नहीं होता है, नेचुरल प्रोसेस नहीं होता है। तो अब आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे बच्चों, और आगे हमें यह सीखना है कि टेंस जो है वो क्या होता है। तो मेरे प्यारे बच्चों, टेंस को समझने के लिए हमें सबसे पहले टाइम को समझना पड़ेगा और हमें एक्शन को समझना पड़ेगा। क्यों सर? वो इसलिए कि टाइम और टेंस, टाइम और टेंस और टेंस जो है मेरे प्यारे बच्चों, टेंस पढ़ेंगे तो टेंस जो है वो रिलेशन रखता है समय से और एक्शन से, टाइम से और एक्शन से। तो जब तक हम टाइम और एक्शन को नहीं समझेंगे तो हमें टेंस समझ में ही नहीं आएगा, हमें टेंस समझ में ही नहीं आएगा मेरे प्यारे बच्चों। तो चलिए सबसे पहले हम समझते हैं कि आखिर ये टाइम होता क्या है, आखिर ये टाइम होता क्या है। तो एक बात आपको समझना है मेरे प्यारे बच्चों को, देखिए ये टाइम, टाइम को ही हम बोलते हैं समय। टाइम को ही हम क्या बोलते हैं बच्चों? टाइम को हम लोग बोलते हैं समय। और ये समय क्या होता है सर, ये समय क्या होता है? तो देखो मेरे प्यारे बच्चों, टाइम जो है, टाइम को हम टेक्निकली, टाइम को हम टेक्निकली तीन पार्ट्स में बांट सकते हैं। कितने पार्ट्स में बांट सकते हैं सर? तीन पार्ट्स में। देखो मैं टेक्निकली बोल रहा हूं, ऐसे तो समय को नहीं बांट सकते हैं क्योंकि समय क्या है सर, समय बलवान है, समय को हम लोग बांट ही नहीं सकते हैं। लेकिन टेक्निकली भाषा में, भाषा को सीखने के लिए हम टेक्निकली समय को तीन भाग में बांट दिए। कौन कौन से भाग में सर? तो पहला है सर प्रेजेंट टाइम, दूसरा पास्ट टाइम और तीसरा फ्यूचर टाइम। समझ में आ रही बातों बातें बच्चों? तो पहला प्रेजेंट टाइम, दूसरा पास्ट टाइम और तीसरा फ्यूचर टाइम। सर अब ये प्रेजेंट टाइम, पास्ट टाइम और फ्यूचर टाइम क्या होता है? अब ये प्रेजेंट टाइम, पास्ट टाइम और फ्यूचर टाइम क्या होता है सर? तो देखो मेरे प्यारे बच्चों, प्रेजेंट टाइम उस समय को कहते हैं, मतलब समय का वह हिस्सा, समय का वह हिस्सा जिसमें हम किसी भी एक्शन को एक्सपीरियंस करते हैं। किसी भी एक्शन को हम क्या करते हैं सर? एक्सपीरियंस करते हैं। जैसे मैं पढ़ा रहा हूं, आप पढ़ रहे हो, फैन चल रहा है, लाइट जल रही है, ये सारे कुछ क्या है सर? ये सारे एक्शन को हम लोग क्या कर रहे हैं? सारे एक्शन को हम लोग महसूस कर रहे हैं, एक्सपीरियंस कर रहे हैं, फील कर रहे हैं। तो आप कह सकते हो कि प्रेजेंट टाइम उस टाइम को कहते हैं, प्रेजेंट टाइम समय का वह हिस्सा होता है जिसमें हम किसी भी एक्शन को एक्सपीरियंस करते हैं। किसी भी एक्शन को हम क्या करते हैं सर? एक्सपीरियंस करते हैं, उसे हम लोग बोलेंगे प्रेजेंट टाइम। ये क्लियर हो गया सर। दूसरा, दूसरा आता है पास्ट टाइम। तो सर ये पास्ट टाइम क्या होता है? तो पास्ट टाइम अब इजी हो गया। पास्ट टाइम उस समय को कहते हैं, पास्ट टाइम उस समय को कहते हैं, समय का वह हिस्सा होता है जिसमें हम किसी भी एक्शन को एक्सपीरियंस कर चुके होते हैं। किसी भी एक्शन का एक्सपीरियंस हम कर चुके होते हैं, उसे हम बोलते हैं पास्ट टाइम। कोई दिक्कत मेरे प्यारे बच्चों? कोई दिक्कत नहीं। तो हमने क्या सीखा सर? हमने सीखा कि प्रेजेंट टाइम जो होता है उसमें हम एक्शन को एक्सपीरियंस करते हैं, पास्ट टाइम जो होता है उसमें हम एक एक्शन को एक्सपीरियंस कर चुके होते हैं। जैसे आपने कल खाया था, कल सोया था, कल स्कूल गया था, कल पढ़ाई की थी, तो आपने ये सारे एक्शन को आपने क्या कर चु-, कर चुके हैं, आप ये सारे एक्शन को आप एक्सपीरियंस कर चुके हैं। आप ये सारे एक्शन को क्या कर चुके हैं सर? एक्सपीरियंस कर चुके हैं। उसके बाद आता है अगला टाइम जो होता है फ्यूचर टाइम। जो क्या होता है सर? Future time. अब फ्यूचर टाइम क्या होता है सर? तो फ्यूचर टाइम समय का वह हिस्सा होता है जिसमें हम किसी भी एक्शन को एक्सपीरियंस नहीं करते हैं, किसी भी एक्शन को एक्सपीरियंस नहीं करते हैं। समझ में आ रही मेरे प्यारे बच्चों? फ्यूचर टाइम जो होता है वो सारा डिपेंड करता है प्रिडिक्शन पे, अनुमान पे और हमारे मूड पे। और किस पे सर? हमारे मूड पे। समझ में आ रही है मेरे प्यारे बच्चों मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? मैं बोलना चाह रहा हूं कि फ्यूचर टाइम समय का वह हिस्सा होता है जिसमें हम किसी भी एक्शन को एक्सपीरियंस नहीं करते हैं। वो सारा जो काम करता है वो प्रिडिक्शन पे काम करता है। जैसे मैं स्कूल जाऊंगा, मैं स्कूल जाऊंगा, आपने अभी स्कूल गया नहीं गया, लेकिन आपने क्या बोल दिया, प्रिडिक्ट कर दिया, आप अनुमान लगा लिए कि मैं स्कूल जाऊंगा, मैं कल मार्केट जाऊंगा, मैं कल पटना जाऊंगा, मैं कल उससे बात करूंगा। आपने अभी बात किया उससे? नहीं किया, लेकिन आपने प्रिडिक्शन कर लिया कि मैं उससे बात करूंगा। और ये आपके मूड पे भी डिपेंड कर रहा है, ये आपके मूड पे भी डिपेंड कर रहा है कि आप बात, आप बात करोगे या नहीं। जैसे मैं बोल दूं कि कल मैं, कल मैं मोनिका के बर्थडे में जाऊंगा, कल मैं मोनिका के बर्थडे में जाऊंगा, तो अभी आपके मूड पे डिपेंड कर रहा है, आप जा भी सकते हो और नहीं भी जा सकते हो। तो ये सब कुछ क्या है सर, ये डिपेंड्स अपॉन our mood, ये डिपेंड्स अपॉन our mood. तो यहाँ सीखने की यह बात है मेरे प्यारे बच्चों कि टाइम एंड टेंस को पढ़ने के लिए हमें पहले टाइम को समझना पड़ेगा। क्यों सर? क्योंकि टाइम का, टेंस का रिलेशन जो है वो टाइम और एक्शन से है, टाइम और एक्शन से है। तो यहाँ टाइम जो है, टाइम को हम लोग तीन पार्ट में डिवाइड किए टेक्निकली, टेक्निकली, क्योंकि ऐसे तो हम लोग समय को, अ, नहीं बांट सकते हैं, क्योंकि समय क्या है सर, बलवान है। आप महाभारत में देखा भी होगा कि बोल, बोलता है कि मैं समय हूं, तो समय से बलवान कोई हो ही नहीं सकता है। तो लेकिन टेक्निकली पढ़ाई के मद्देनजर रखते हुए हम लोगों ने टाइम को तीन पार्ट में डिवाइड किया। पहला प्रेजेंट टाइम, दूसरा पार्ट टाइम, पास्ट टाइम और तीसरा फ्यूचर टाइम। तो प्रेजेंट टाइम क्या हुआ सर? जिसमें हम किसी भी चीज, किसी भी एक्शन को एक्सपीरियंस करते हैं। पास्ट टाइम क्या हुआ सर? पास्ट टाइम उस, उस टाइम हुआ जिसमें हम किसी भी एक्शन को एक्सपीरियंस कर चुके होते हैं। और फ्यूचर टाइम क्या हुआ सर? फ्यूचर टाइम समय का वह हिस्सा हुआ जिसमें हम किसी भी एक्शन को एक्सपीरियंस नहीं करते हैं। वो हमारे प्रिडिक्शन पे डिपेंड करता है या तो फिर हमारे मूड पे डिपेंड करता है। समझ में आ रहे मेरे प्यारे बच्चों? बहुत सारे बच्चे जो हैं पास्ट टाइम को बोल देते हैं कि बीता हुआ समय जो होता है उसे पास्ट बोलते हैं, बीता हुआ समय को पास्ट टाइम बोलते हैं। लेकिन ये बच्चा कहना बिल्कुल गलत है। बीता हुआ समय ना बोल के आप कह सकते हो कि वर्तमान, वर्तमान समय, जो वर्तमान समय चलता है ना, जो वर्तमान समय चलता है, वर्तमान समय ही पास्ट बन जाता है। वर्तमान समय ही क्या बन होता है सर? पास्ट बन जाता है। जैसे आप समझ सकते हो कि जिस समय मैंने ये क्लास स्टार्ट किया, जिस समय ये क्लास स्टार्ट किया, उस समय के लिए वो वर्तमान समय था, प्रेजेंट टाइम था, और अभी के लिए वही समय क्या बन गया सर? वही समय जो है पास्ट बन गया। तो आप कह सकते हो कि बीता हुआ, बीता हुआ प्रेजेंट टाइम ही जो है पास्ट बन जाता है। बीता हुआ प्रेजेंट टाइम ही क्या है सर? पास्ट बन जाता है। बीता हुआ समय नहीं कहना है, बीता हुआ समय नहीं, जो प्रेजेंट टाइम होता है सर वही पास्ट बन जाता है। जैसे अब देखो ना, अभी मैं बोल रहा हूं, मैं जो भी शब्द बोल रहा हूं आपके सामने वो पास्ट होते जा रहा है। वो समय क्या है सर? वो सारा पास्ट होते जा रहा है। तो कह सकते हैं ना कि बीता हुआ समय पास्ट नहीं होता है, बीता हुआ समय नहीं, प्रेजेंट टाइम जो है, प्रेजेंट टाइम, बीता हुआ प्रेजेंट टाइम जो है वही पास्ट हो जाता है। समझ में आ रही है? बस थोड़ा सा उसको मॉडिफाई कर देना है। तो हमें यह सीखने को मिला कि प्रेजेंट टाइम क्या होता है सर, पास्ट टाइम क्या होता है सर, और फ्यूचर टाइम क्या होता है सर। प्रेजेंट टाइम क्या होता है सर, पास्ट टाइम क्या होता है सर, फ्यूचर टाइम क्या होता है सर। तो टेंस का रिलेशन जो है टाइम और एक्शन से है, टाइम और एक्शन से है। तो टाइम हमको समझ में आ गया, टाइम हमको समझ में आ गया। अब एक्शन क्या है सर? तो एक्शन क्या है मेरे प्यारे बच्चों? तो एक्शन है यहां आप देख सकते हो, एक्शन को हम लोग फोर टाइप्स में डिवाइड कर दिए हैं। कौन कौन से टाइप सर? पहला इंडिफिनिट एक्शन, दूसरा कॉन्टिन्यूअस एक्शन, तीसरा परफेक्ट एक्शन और चौथा परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस एक्शन। सो मेरे प्यारे बच्चों, अब ये कॉन्टिन्यूअस एक्शन क्या होता है सर? तो देखो, कॉन्टिन्यूअस एक्शन इंग्लिश लैंग्वेज में वह एक्शन होता है जो एक्शन जो है ना, जो एक्शन जहां से स्टार्ट होता है। क्या होता है सर? जहां से स्टार्ट होता है। जैसे कि मैं अभी खड़ा हूं, मैं अभी खड़ा हूं और जैसे ही मैं बोतल से पानी पीना शुरू किया, आप बोलोगे ना कि सर पानी पी रहे हैं, सर क्या कर रहे हैं? सर पानी पी रहे हैं। तो कहने का यह मतलब हुआ बच्चों कि इंग्लिश लैंग्वेज में जहां से एक्शन स्टार्ट होता है उसी को हम लोग कॉन्टिन्यूअस एक्शन के नाम से जानते हैं, कॉन्टिन्यूअस एक्शन के नाम से जानते हैं। जैसे कि अभी मैं स्टैचू हूं और मैं जैसे ही स्टैचू हुआ मैं थोड़ा सा हिल, हिलने डुलने लगा, तो आप बोलोगे ना कि सर हिल रहे हैं, सर क्या कर रहे हैं, सर हिल रहे हैं। तो कहने का यह मतलब हुआ कि इंग्लिश लैंग्वेज में एक्शन जैसे ही स्टार्ट होगा, जहां से स्टार्ट होगा उसे हम लोग नाम दे देते हैं कॉन्टिन्यूअस एक्शन। उसे क्या नाम दे देते हैं बच्चों? उसे हम लोग नाम दे देते हैं कॉन्टिन्यूअस एक्शन। अब है मेरे प्यारे बच्चों कि जो एक्शन शुरू होता है, जो एक्शन शुरू होता है उसका एंड भी तो होगा, वो एक्शन कंप्लीट भी तो होगा। जैसे कि अभी मैं क्लास ले रहा हूं, अभी मैंने क्लास स्टार्ट किया, अब क्या होगा सर, क्लास स्टार्ट किया तो क्लास एक समय आने के बाद ये क्लास जो है कंप्लीट भी तो होगा, आज का क्लास एंड भी तो होगा। तो जहां से एक्शन शुरू हुआ और जो एक्शन जहां जाकर कंप्लीट होगा उसी को जो है हम लोग परफेक्ट एक्शन बोलते हैं। हम लोग क्या बोलते हैं सर? हम लोग बोलते हैं परफेक्ट एक्शन। तो एक्शन अगर शुरू हुआ, एक्शन शुरू हुआ तो वो हो गया कॉन्टिन्यूअस एक्शन, एक्शन परफेक्ट हुआ तो वो हो गया परफेक्ट एक्शन। अब है परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस एक्शन। तो आप देख सकते हो कि परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस एक्शन जो होता है इसमें परफेक्ट और कॉन्टिन्यूअस का क्या है सर? परफेक्ट और कॉन्टिन्यूअस का मिक्सचर है, परफेक्ट और कॉन्टिन्यूअस मिक्स है। किस टेंस में? इस टेंस में। तो इसका मतलब क्या हुआ सर? इसका मतलब हुआ कि परफेक्ट मतलब कुछ एक्शन कंप्लीट होगा और कॉन्टिन्यूअस कहने का मतलब कुछ एक्शन जो है वो चल रहा होगा, कुछ एक्शन चल रहा होगा। जैसे मैं अभी बोलूं कि मैं जो है 10 मिनट से पढ़ा रहा हूं, मैं 10 मिनट से क्या कर रहा हूं सर? पढ़ा रहा हूं। तो जो 10 मिनट से पढ़ा रहा हूं, जो 10 मिनट है वो कंप्लीट हो गया, वो कंप्लीट हो गया। और अभी भी मैं क्या कर रहा हूं? अभी भी मैं पढ़ा रहा हूं, अभी भी मैं पढ़ा रहा हूं। तो आप मेरे प्यारे बच्चों कह सकते हो कि परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस एक्शन उस एक्शन को कहते हैं जिस एक्शन में एक्शन का कुछ हिस्सा कंप्लीट हो चुका है और कुछ हिस्सा जो है अभी भी जारी है, कुछ हिस्सा अभी भी जारी है। उसके बाद आता है एक हमारा बच्चों इनडिफिनिट एक्शन। अब देखो इनडिफिनिट एक्शन, डिफिनिट मतलब होता है निश्चित और इनडिफिनिट मतलब अनिश्चित। तो कहने का मतलब हुआ कि एक ऐसा एक्शन जो जिसका हमको समय का ही पता ना चले, जिसका हमें समय का ही पता ना चले, वो आगे हो गया इनडिफिनिट एक्शन। जैसे आप हमसे पूछोगे कि सर आप क्या करते हो, तो मैं बोलूंगा कि सर बउआ मैं पढ़ाता हूं। मैं क्या करता हूं? मैं पढ़ाता हूं। तो अब आप मेरे को बताओगे बच्चों कि मैं पढ़ाता हूं, मैं कब पढ़ाता हूं?
पढ़ाने का उसका क्या समय है, आपको पता चल रहा है? आपको पता नहीं चल रहा है बच्चा कि मैं जो है कब पढ़ाता हूं, मैं कब पढ़ाता हूं, सुबह में पढ़ाता हूं कि शाम में पढ़ाता हूं, कब पढ़ाता हूं, आपको इसकी जानकारी नहीं है। तो ये सारे कौन से एक्शन में आएगा सर? तो ये सारे आएगा इनडिफिनिट एक्शन में। कौन से एक्शन में सर? इंडिफिनिट एक्शन में। सो मेरे प्यारे बच्चों, एक्शन के जो है यहाँ फोर टाइप्स हैं। कितने टाइप्स हैं सर? फोर टाइप्स हैं। कौन कौन से sir? Indefinite action, continuous action, perfect action और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस एक्शन। अब जो कॉन्टिन्यूअस एक्शन जो बतलाएगा, इसमें जो है एक्शन होगा, इसमें एक्शन होगा, इस कॉन्टिन्यूअस एक्शन में एक्शन होगा। परफेक्ट एक्शन में भी यहां भी सर एक्शन होगा, एक्शन होगा तभी तो एक्शन के बारे में बताएगा। परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस एक्शन में भी यहां भी एक्शन जो है वो होगा। मतलब इस तीनों एक्शन में जो है इसमें एक्शन होने का सेंस देगा, लेकिन इंडिफिनिट एक्शन में एक्शन होने का सेंस नहीं देगा, नॉट एक्शन। इसमें सिर्फ जो है सिर्फ ये इंफॉर्मेशन देने का काम करेगा। क्या करेगा सर? इंफॉर्मेशन देने का काम करेगा। जैसे मैं बोलूं कि आप क्या करते हो, तो आप बोलोगे सर मैं पढ़ाई करता हूं। तो आप पढ़ाई करते हो, आप पढ़ाई कब करते हो, इसकी जानकारी तो हमें नहीं मिल रही है। तो ये यह जो है एक तरह का क्या दे रहा है, इंडिफिनिट एक्शन, इंफॉर्मेशन दे रहा है। समझ में आ रही बात है। लेकिन कॉन्टिन्यूअस एक्शन में मैं बोलूं, कॉन्टिन्यूअस एक्शन में मैं बोलूं कि मैं पढ़ा रहा हूं, मैं अभी क्या कर रहा हूं, पढ़ा रहा हूं, तो इसमें एक्शन हो रहा है, इसमें एक्शन होने का सेंस देगा। परफेक्ट एक्शन, परफेक्ट एक्शन में मैं बोलूं कि मैंने अपना काम पूरा कर लिया, मैंने अपना काम क्या किया सर, पूरा कर लिया, तो इसमें भी एक्शन होने का सेंस दे रहा है। Perfect continuous action, perfect continuous action में मैं बोलूं कि मैं जो है दो घंटे से पढ़ा रहा हूं, तो दो घंटे से पढ़ा रहा हूं मतलब इस एक्शन में भी एक्शन होने का सेंस दे रहा है। तो कहने का यह तात्पर्य है मेरे प्यारे बच्चों कि जब इंडिफिनिट एक्शन की बात करेंगे तो इंडिफिनिट एक्शन में हमें सिर्फ इंफॉर्मेशन देगा, उसमें एक्शन होने का उसमें सेंस नहीं रहेगा। जैसे मैं आपसे मैं बोलूं कि मैं प्रतिदिन सुबह चाय पीता हूं, मैं प्रतिदिन सुबह चाय पीता हूं, तो क्या मैं अभी चाय पी रहा हूं, क्या मैं अभी चाय पी रहा हूं? बोलोगे नहीं सर, आप तो नहीं पी रहे हो। इसका मतलब ये क्या दे रहा है सर, ये जो है सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन दे रहा है। कॉन्टिन्यूअस एक्शन, मैं बोलूं कि मैं चाय पी रहा हूं, तो मैं चाय पी रहा हूं मतलब क्या हुआ सर, ये जो है इसमें एक्शन हो रहा है, इसमें एक्शन हो रहा है।
परफेक्ट एक्शन, परफेक्ट एक्शन में मैं चाय पी चुका हूं, यहां भी एक्शन हुआ सर। मैं दो मिनट से चाय पी रहा हूं, यहां भी एक्शन हुआ सर। तो आप इस चीज को समझ सकते हो मेरे प्यारे बच्चों कि एक्शन जो है वो फोर टाइप्स में हमने डिवाइड कर दिया, एक इंडिफिनिट एक्शन, एक कॉन्टिन्यूअस एक्शन, एक परफेक्ट एक्शन और दूसरा परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस एक्शन। तो ये चीजें मुझे समझ में आई कि टाइम क्या होता है सर और एक्शन क्या होता है सर। तो टाइम क्या होता है सर? टाइम को हिंदी में बोलते हैं समय, और समय को हम लोग टेक्निकली तीन भाग में विभाजित कर देते हैं, प्रेजेंट टाइम, पास्ट टाइम और फ्यूचर टाइम। इसके बाद आता है एक्शन। एक्शन को जो है हम लोग चार पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। कौन कौन से sir? Indefinite action, continuous action, perfect action और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस एक्शन। और टेंस जो होता है वो टाइम और एक्शन का ही रिलेशन होता है। तो टाइम समझ में आ गया, एक्शन समझ में आ गया, तो अब जो है, अब जो है हम टेंस के डिफिनेशन पे चलते हैं। अब जो है हम टेंस के डिफिनेशन पे चलते हैं। तो देखो टेंस का डिफिनेशन क्या कहता है सर? टेंस का डिफिनेशन कहता है tense is a form of the verb that allows you express time. मतलब टेंस जो है किसे कहते हैं सर? तो टेंस जो है वो फॉर्म ऑफ वर्ब होता है। क्या होता है सर? Form of verb. अब ये सर फॉर्म ऑफ वर्ब क्या होता है, तो इसकी जानकारी मैं आपको आगे दूंगा कि ये फॉर्म ऑफ वर्ब क्या होता है सर। जो that allows you to express a time, जो एक्सप्रेस क्या करता है सर, टाइम को एक्सप्रेस करता है, उसे हम टेंस कहते हैं। मतलब फॉर्म ऑफ वर्ब को, फॉर्म ऑफ वर्ब को, फॉर्म ऑफ वर्ब को हम टेंस कहते हैं। मतलब वर्ब ही टेंस है और टेंस ही वर्ब है। इसको हम आगे प्रूफ करेंगे। इसके बाद आता है सर दूसरा डिफिनेशन, आप देख लो, कहता है टेंस जो है indefinite the time of the occurrence of the action और an event. Tense indefinite the time of the occurrence of an action और इवेंट। तो इसकी दूसरी डिफिनेशन क्या है सर? दूसरी डिफिनेशन जो है टेंस जो है वो indefinite the time of the occurrence of an action और इवेंट। तो ये क्या करता है सर? यह जो है समय के अनुसार एक्शन और इवेंट को बतलाता है। मतलब कि एक्शन जो है, एक्शन जो है कौन से समय में हुआ, कौन से समय में हुआ, उसको बतलाने का काम जो है वो टेंस करता है। कौन करता है सर? टेंस करता है। तो आप जैसे आप सिंपल वे में कह सकते हो सर, आप सिंपल वे में बतला सकते हो, लिख सकते हो कि बच्चों सर टेंस क्या होता है, तो आप जो है लिख सकते हो टाइम प्लस एक्शन।
Time plus action. Time plus action को क्या बोलते हैं सर हम लोग? टेंस कहते हैं। मतलब कि tense indefinite the time of occurrence of an action और इवेंट। मतलब कि एक्शन और कोई भी इवेंट कौन से समय में हुआ है उसको बतलाने का काम कौन करता है सर? टेंस करता है। जैसे कि आप एक सिंपल डिफिनेशन से समझ सकते हो कि काल क्रिया का वह रूप है जिससे किसी भी कार्य का होने की सूचना मिलती है, उसे हम काल कहते हैं। हिंदी में आप समझ सकते हो कि काल क्रिया का वह रूप है जिससे किसी भी कार्य की होने की क्या मिलती है सर? हमें सूचना मिलती है, उसे हम काल कहते हैं। जैसे मैं बोलूं कि मैं पढ़ा रहा हूं, मैं क्या कर रहा हूं सर? मैं पढ़ा रहा हूं। तो मैं पढ़ा रहा हूं, एक्शन क्या है सर? पढ़ाना। कब पढ़ा रहा हूं? अभी पढ़ा रहा हूं, प्रेजेंट में पढ़ा रहा हूं। तो प्रेजेंट हुआ टाइम और एक्शन हुआ टीचिंग। समझ में आ रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों? आप क्या कर रहे हो सर? तुम आप बोलोगे कि सर मैं अभी पढ़ रहा हूं, मैं अभी पढ़ रहा हूं। तो एक्शन क्या है सर इसमें? पढ़ना। और कब पढ़ रहे हो सर? अभी पढ़ रहे हो, मतलब प्रेजेंट टाइम में पढ़ रहे हो। समझ में आ रही बातें? तो यह जो है टेंस का डिफिनेशन हुआ। क्या हुआ सर? कि क्रिया का वह रूप जिससे किसी भी कार्य की होने की सूचना मिलती है, जिससे किसी भी कार्य की होने की सूचना मिलती है, उसे हम क्या कहते हैं सर? उसे हम टेंस कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं सर? उसे हम टेंस कहते हैं। और आप सबसे शॉर्ट डिफिनेशन यह लिख सकते हो कि टेंस जो होता है वो टाइम प्लस एक्शन होता है, टाइम प्लस एक्शन होता है। और एक महत्वपूर्ण बात हमें यह सीखना है कि फर्स्ट डिफिनेशन में तुम देख रहे हो कि tense is a form of the verb that allows you to express time. तो यहाँ फॉर्म ऑफ द वर्ब बोल रहा है टेंस के बारे में। तो फॉर्म ऑफ वर्ब इसलिए बोल रहा है सर कि देखो टाइम को बतलाने के लिए इंग्लिश भाषा में किसकी जरूरत पड़ती है? वर्ब की जरूरत पड़ती है। एक्शन को शो करने के लिए इंग्लिश भाषा में किसकी जरूरत पड़ती है? वर्ब की पड़ती है। समझ में आ रही बात है? अगर इंग्लिश लैंग्वेज में हमें टाइम को डिनोट करना रहेगा, डिनोट करना रहेगा तो हम किसकी आवश्यकता लेंगे? मदद लेंगे, वर्ब की मदद लेंगे। अगर हमें एक्शन को शो करना होगा तो हम किसकी मदद लेंगे? वर्ब की मदद लेंगे। इसीलिए मेरे प्यारे बच्चों यहाँ बोला गया है कि टेंस जो है वो फॉर्म ऑफ वर्ब ही है, फॉर्म ऑफ वर्ब ही है और उसके अलावा कुछ भी नहीं है। मतलब कि टाइम जो है, टाइम को हम वर्ब से ही डिनोट करेंगे, एक्शन को हम वर्ब से ही डिनोट करेंगे, और टेंस जो है वो टाइम और एक्शन का रिलेशन है। तो कह सकते हो कि टाइम जो है वो वर्ब है, वर्ब जो है वो टेंस जो है वो वर्ब है, और वर्ब जो है वो टेंस है। इसीलिए यहाँ पे ये लिखा हुआ है। तो ये डिफिनेशन आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा कि क्रिया का वह रूप, काल जो है क्रिया का वह रूप है जिससे किसी भी कार्य की होने की सूचना मिलती है, उसे हम टेंस कहते हैं। या फिर दूसरे तरीके से यह कह सकते हो कि फॉर्म ऑफ वर्ब को जो है हम टेंस कहते हैं, फॉर्म ऑफ वर्ब को जो है हम टेंस कहते हैं। चलो मेरे प्यारे बच्चों, अब हम लोग आगे बढ़े। जब आगे बढ़े तो हमें यह सीखने को मिला, यह जानने को मिला कि टेंस जो है टेंस के टाइप होते हैं। टेंस के क्या होते हैं sir? Types of tense. Tense के टाइप्स होते हैं। कितने टाइप्स होते हैं सर? तो टेंस के तीन टाइप्स होते हैं मेरे प्यारे बच्चों। कौन कौन से sir? Present tense, past tense, future tense. Present tense, past tense और फ्यूचर टेंस। अब ये present tense, past tense, future tense कैसे हुआ सर? तो प्रेजेंट टेंस समझ में आ रहे हो ना, समझ में आ रहा है ना, क्या आ रहा है सर? देखो प्रेजेंट टेंस क्या है सर, तो प्रेजेंट टेंस जो है ये हो गया present indefinite tense. Present tense में जो है एक्शन, प्रेजेंट टेंस जो टाइम है, टाइम में हम लोग प्रेजेंट टेंस को हम लोग चार पार्ट में क्या कर दिए, डिवाइड कर दिए। कौन कौन से सर? तो पहला present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense और present perfect continuous tense. Present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense और प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस। समझ में आ रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों? तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस क्या है सर? तो ये प्रेजेंट जो है ये पूरा टाइम है, ये पूरा टाइम है और ये क्या है सर? पूरा एक्शन है। ये क्या है सर? ये प्रेजेंट टाइम हो गया और ये क्या हो गया सर? ये एक्शन हो गया। और टाइम और एक्शन मिलके क्या बन गया सर? टेंस बन गया। समझ में आ रही है? टाइम और एक्शन मिलके टेंस बन गया। अब इस प्रेजेंट टाइम में ये चारों एक्शन होगा, present indefinite, present continuous, present perfect और प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। समझ में आ रही है बात है बच्चों? तो ये present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense और प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस। और ये प्रेजेंट क्या है सर? तो टाइम है। ये क्या है सर? तो एक्शन है। और टाइम प्लस एक्शन क्या होता है सर? तो टाइम प्लस एक्शन टेंस होता है। टाइम प्लस एक्शन टेंस होता है। इसी तरह से हम आ जाएंगे पास्ट टेंस में। तो ये हो गया past indefinite tense, past perfect tense, past continuous tense और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस। समझ में आ रही बात है? तो ये हो गया past indefinite tense, past perfect tense, past पर कॉन्टिन्यूअस टेंस और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस। तो ये पास्ट टाइम का हो गया, तो ये पूरा पास्ट टाइम हो गया। और ये क्या है सर? ये हमारा एक्शन हो गया। ये क्या है सर? ये हमारा एक्शन हो गया। ये क्या हो गया सर? ये हमारा टाइम हो गया। और टाइम और एक्शन मिलके क्या बन गया सर? टेंस बन गया। टाइम और एक्शन मिलके क्या बन गया सर? टेंस बन गया। समझ में आ रही है बातें बच्चों? तो पास्ट टाइम, पास्ट टेंस ये हो गया। उसके बाद एक लास्ट टेंस ये होता है सर, फ्यूचर टेंस। तो फ्यूचर टेंस भी सर यही है। क्या है सर? तो future indefinite tense, future continuous tense, future perfect tense और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस। तो ये तीसरा टाइम है हमारा फ्यूचर, तीसरा टाइम है हमारा फ्यूचर। ये हो गया हमारा टाइम, फ्यूचर टाइम। और ये हमारा क्या हो गया सर? ये हमारा एक्शन हो गया।
ये क्या हो गया सर? ये हो गया हमारा एक्शन। और टाइम प्लस एक्शन क्या होता है सर? तो टाइम प्लस एक्शन टेंस होता है। टाइम प्लस एक्शन क्या होता है sir? Time plus action tense होता है। तो समझ में आ रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों? तो क्या समझ में आया आपको? सर मुझे यह समझ में आया कि टेंस जो होता है वो टाइम और एक्शन का रिलेशन होता है। टेंस जो होता है वो टाइम और एक्शन का रिलेशन होता है। तो टाइम क्या होता है सर? तो टाइम को हिंदी में हम लोग समय बोलते हैं। और समय सर क्या है? तो समय को हम लोग तीन भाग में विभाजित कर देते हैं और वो बन जाता है present time, past time, future time. Present time क्या होता है सर? तो समय का वह हिस्सा होता है जिसमें हम किसी भी एक्शन को एक्सपीरियंस करते हैं। पास्ट टाइम क्या होता है सर? पास्ट टाइम वह टाइम होता है, मतलब समय का वह हिस्सा जिसमें हम किसी भी एक्शन को एक्सपीरियंस कर चुके होते हैं। और फ्यूचर टाइम क्या होता है सर? फ्यूचर टाइम समय का वह हिस्सा होता है जिसमें हम किसी भी एक्शन को एक्सपीरियंस नहीं करते हैं। <coughs> सॉरी, वो डिपेंड करता है हमारे मूड पे और वो डिपेंड करता है प्रिडिक्शन पे। समझ में आ रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों? उसके बाद होता है एक्शन। एक्शन क्या है सर? तो एक्शन को हम लोग चार पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, indefinite action, continuous action, perfect action और perfect continuous action. Indefinite action जो होता है उसमें हमें समय का पता ही नहीं चलता है कि एक्शन कब हो रहा है। कॉन्टिन्यूअस एक्शन उस एक्शन को कहते हैं जिसमें कि एक्शन हो रहा है, जिसमें एक्शन चालू है। समझ में आ रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों? उसके बाद होता है परफेक्ट एक्शन। परफेक्ट एक्शन में एक्शन कंप्लीट हो चुका होता है। और perfect continuous action, perfect continuous action में एक्शन का कुछ हिस्सा, कुछ पार्ट कंप्लीट रहता है और कुछ पार्ट अभी भी कंटिन्यू चल रहा होता है। उसे हम लोग क्या बोलते हैं सर? उसे हम लोग बोलते हैं परफेक्ट कंटिन्यूअस एक्शन। और जब टाइम और एक्शन को मिला देते हैं तो बन जाता है टेंस। जब टाइम और एक्शन को मिला देते हैं तो बन जाता है टेंस। और टेंस का डिफिनेशन बन जाता है क्या सर? एक तो बन जाता है form of verb is called tense और दूसरा time of an action is called tense. मतलब क्रिया का वह रूप जिससे किसी भी कार्य की होने की सूचना मिलती है उसे हम टेंस कहते हैं। मतलब एक्शन किस समय में हो रहा है, एक्शन किस समय में हो रहा है, इसको बतलाने का काम कौन करता है सर? टेंस करता है। जैसे मैं बोलूं कि मैं कल घर गया था, मैं कल घर गया था, तो मैं कब घर गया था सर? कल गया था। तो ये बतलाने का कौन काम किया? टेंस काम किया। कल क्या हुआ सर? तो कल मैंने घर गया। कब गया? तो कल गया। तो एक्शन और टाइम का रिलेशन ही जो है बच्चों वो टेंस है। तो इसका सबसे शॉर्टकट डिफिनेशन आप टाइम टेंस का कह सकते हो, time plus action is called tense. मतलब एक्शन किस समय में हुआ, एक्शन किस समय में हुआ, इसको बतलाने का काम टेंस करता है। इसके बाद हम लोगों ने सीखा कि टेंस जो है थ्री टाइप्स का होता है। कौन कौन से सर टाइप्स का होता है sir? Present tense, past tense, future tense. Present tense, past tense, future tense. अब मतलब जैसे कि ये जो एक्शन होगा, ये जो एक्शन होगा प्रेजेंट टाइम में, प्रेजेंट टाइम में ये जो चार एक्शन है, चारों एक्शन प्रेजेंट टाइम में होगा, मतलब present indefinite, present continuous, present perfect and present perfect continuous. इसी तरह से जब पास्ट टाइम की बात करेंगे तो पास्ट में भी चारों एक्शन होगा, past indefinite, past continuous, past perfect और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। इसी तरह से फ्यूचर में भी वही काम होगा sir, future indefinite, future continuous, future perfect और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज के क्लास में हम लोगों ने क्या सीखा? आज के क्लास में हम लोगों ने सीखा कि टेंस जो है वो क्या होता है, टेंस जो है हम किसे कहते हैं। तो आई होप मेरे प्यारे बच्चों कि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि टेंस जो है वो किसे कहते हैं, टेंस जो है किसे कहते हैं। आई होप कि आज के बाद आपको कभी कंफ्यूजन नहीं होगा कि टेंस किसे कहते हैं, आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगा। कोई भी पूछेगा आप आराम से बता दोगे कि टेंस क्या होता है, टेंस किसे कहते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज की क्लास जो है, आज की क्लास में सिर्फ हम यही पढ़ेंगे कि टेंस किसे कहते हैं। कल की क्लास में हम इसके आगे पढ़ेंगे कि टेंस जो है आगे किस तरह से काम करता है, आगे टेंस को पहचानने के लिए, समझने के लिए और हमें क्या-क्या चीजों की आवश्यकता होगी, उसकी डिटेल्स में हम लोग नेक्स्ट क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे मेरे प्यारे बच्चों। चलिए तब तक के लिए आप लोग से विदा लेना चाहता हूं। अगर आपको आज की क्लास पसंद आई हो मेरे प्यारे बच्चों तो आप इसे लाइक करो, शेयर करो और कमेंट भी अवश्य करो मेरे प्यारे बच्चों। चलिए तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, बाय बाय।